Hello friends, welcome to our channel. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं UP DELED first semester math lesson 2। जैसे कि हमने फर्स्ट लेसन जो है वो डिस्कस कर लिया है दो पार्ट में, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope कि आपने देख लिया होगा और आपको क्लियर भी हो गया होगा। तो अब चलिए हम नेक्स्ट लेसन में, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुणा की संकल्पना, गुणा की संक्रियाएं, भाग की संकल्पना एवं भाग की संक्रियाएं। तो इस वीडियो का टॉपिक यही रहेगा कि आप मल्टीप्लाई, डिवाइड प्लस ऐड कैसे करोगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको UP DELED first semester से रिलेटेड सारी क्लासें टाइम टू टाइम प्रोवाइड मिलती रहे और आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जा सके। तो let's start. तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ गुणा की संकल्पना है, यहाँ आपको शॉर्टली मैं सब बता दूंगी। तो सबसे पहले अगर आप मल्टीप्लाई करने जा रहे हो तो आपको मल्टीप्लाई के जो डिटेल्स है उसके बारे में जानना चाहिए कि आखिर गुणा जो होता है वो उसकी परिभाषा क्या होती है। तो सबसे पहले आपको अगर ये समझ जाएंगे तो फिर मल्टीप्लाई जो है वो आपके लिए इजी हो जाएगा, क्योंकि आपके 5वीं तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाना है तो आपके सिलेबस में यही है और first semester में हो इसलिए अभी थोड़ा इजी है। तो आप देख सकते हो कि मल्टीप्लाई का जो आपका डेफिनेशन होगा, जैसे कि किसी संख्या का आपस में बार बार जोड़ ही गुणा बन जाता है, या जोड़ने की जो संक्षिप्त रूप जो है वो गुणा है। गुणा की क्रिया को पहाड़ों की सहायता से आसानी से किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम आपको एग्जाम्पल दें तो अभी देखिए आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यहाँ देख सकते हो आप कि 2 + 2 + 2 + 2 + = 10। आप देख सकते हो कि यहाँ 2 2 2 करके अलग अलग जोड़ा गया है, जिसमें आपको टाइम लग रहा है। यहीं अगर आप यहाँ से मल्टीप्लाई की सहायता लेते तो आपको करना कुछ नहीं था, 2 × 5 में अगर आप गुणा करते तो 2 5 10 होता है, तो आपका इजीली यहाँ आंसर आ जाता। तो यहाँ आपको समझने के लिए सबसे अच्छा यही तरीका है कि जो मान लो ऐड में जो समय लगता है उसे हम सिंपली मल्टीप्लाई करके भी आंसर ला सकते हैं, ताकि जो आपका वर्क है वो इजी हो सके। जैसे आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ 5 + 5 + 5 + 5 5 को ऐड किया गया है तो 25 आंसर आया है। वहीं हम 5 × 5 करेंगे तो 25 आंसर आ जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हो कि गुणा का जो यूज है वो कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे, ठीक है फ्रेंड।
जैसे अगर आप 4 इंटू 1 करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, 4 ही आएगा। वहीं अगर आप 4 इंटू 4 करोगे, ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका आंसर 8 आएगा, सॉरी प्लस करोगे तो 8 आएगा। और वहीं अगर आप 4 इंटू 2 कर दोगे तो भी आपका आंसर 8 ही आएगा। तो आपको यहाँ से बस ये समझना है कि जो ऐड का तरीका होता है उससे ज़्यादा टाइम ना लगे, इसीलिए हमें मल्टीप्लाई करना चाहिए ताकि थोड़े समय में बहुत सा हमारा वर्क हो जाए। तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि आपको यहाँ इतना सारा इजीली आपको समझाया गया है कि अतः किसी संख्या का बार बार जोड़ ही गुणा है और बार बार जोड़ने को आसान बनाने का तरीका ही मल्टीप्लाई है, यानी कि गुणा है। तो अब आपको इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट भी करवाएंगे कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं एक एग्जाम्पल आपको दे दूं कि जो इंटू किया जाता है वो कैसे किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये तो आपको पता ही होगा, मुझे पता है, फिर भी आप देख सकते हो एक 62 है अंक और एक आपका 74 है, जिसमें आपको मल्टीप्लाई करना है। तो सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ आपको मल्टीप्लाई करना होगा, 4 4 का 4, 4 दूना 8 आपको यहाँ लिख देना है। उसके बाद से 4 का पहाड़ा आपको 6 बार पढ़ना है, ठीक है फ्रेंड्स। फिर आपको 4 6 24 यहाँ टाइप कर देना है। Then आपको 7 का, ठीक है, 7 का 7, 7 दूना 14, तो 14 का आपको 4 लिख देना है। और फिर 7 6 42 और आपका जो प्लस 1 था, मतलब कि उसे हम हासिल बोलते हैं, इसमें ऐड कर लेना है, यानी कि 43, यानी कि 43। Then आपको इसे ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपका आंसर 4588 जोड़ने पर जो है वो आपका आंसर आ जाएगा। तो सिंपली आपको ऐसे ही मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिस सेट दिखा देते हैं कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। तो let's see. तो अभी आप देख सकते हो कि ये प्रैक्टिस सेट आपके बुक में जो क्वेश्चन है हम वही डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बस जो आपके अंक है, जो नंबर है वो चेंज हो जाएंगे, बट रूल यही होगा। तो अभी आप देख सकते हो कि निम्नलिखित का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो आपके सामने गुणनफल करना है और 4 आपका जो है वो टाइप का अंक दिया गया है। तो सबसे पहले आपको 24 लिखना है, सॉरी 25 है, तो 25 लिख देंगे इंटू 4, ठीक है। फिर अब आपको करना कुछ नहीं है, ओनली अगर आपको पहाड़ा याद है, इजीली आपको याद होगा, तो सिंपली आपको यहाँ से तो 4 25 20 होता है, तो यहाँ हम सिंपली 0 लिख देंगे, यहाँ अलग 2 लिख देंगे या फिर 8 और 8 में प्लस 2 ऐड कर देंगे तो आपका आंसर 100 आ जाएगा। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे ही नेक्स्ट आपका है 20 इंटू 0, तो आपको पता होना चाहिए अगर हम 0 से मल्टीप्लाई करें तो हमारा आंसर जो है वो 0 ही आएगा। और फिर देखिए नेक्स्ट भी आपका यही प्रोसेस है, then आपका नेक्स्ट भी यही प्रोसेस है। पहले आपको ये अंक लिखना होगा, फिर 4 में इंटू करना होगा, फिर जो भी आंसर आएगा फिर आपको 403 से मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो बहुत ही इजी है गुणनफल करना। तो अब चलिए हम भागफल देख लेते हैं। तो अब आप देख सकते हो कि आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित का भागफल तथा शेषफल ज्ञात करना है आपको। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका 4 जो होता है भाज्य, भागफल, शेषफल और भाज्य। अगर हम सिंपली आपको एक्सप्लेन करके समझाएं तो भाज्य हम उसे बोलते हैं जिस संख्या में भाग दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, उसे हम भाज्य कहते हैं। और नेक्स्ट आपका आ जाता है भाजक। तो भाजक हम उसे बोलते हैं जिस संख्या से भाग दिया जाता है। अब आप देखिए भाज्य जिस संख्या से हम भाग दिया जाता है और भाजक हम उसे बोलते हैं जिस संख्या से भाग दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट आपका है भागफल। भागफल मतलब कि भाग देने पर जो परिणाम प्राप्त होता है, जो हमें रिजल्ट प्राप्त होता है जिस संख्या से, ठीक है फ्रेंड्स, उसे हम भागफल कहते हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है शेषफल। तो शेषफल हम उसे बोलते हैं भाग देने पर जो भी शेष रह जाता है उसे हम शेषफल रहते हैं। जैसे आप भाग दोगे तो नीचे जो भी आपका शेष बचेगा जो कटता नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, उसे हम शेषफल बोलते हैं। तो अब आपको ये समझ में अगर आ गया है तो भाग देना जो है वो बहुत ही इजी से आप इजीली solved कर सकते हो। तो देखिए आपके सामने फर्स्ट है आपको देना है, तो ये तो आप देखते ही माइंड में आपके दिमाग में आ जाएगा। तो इसका आंसर जो है वो 0 ही होगा, क्योंकि अगर आप 0 से भाग दोगे तो जो आंसर भी आपका आएगा वो शेषफल जो आएगा वो 0 ही आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो भाग देना बहुत ही इजी है, ठीक है। तो ये I hope कि आप solved कर लोगे। और ये जो आपका सेकेंड है ये आपका पॉइंट में जो है वो आंसर आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम आपको यहाँ तो सिंपली आपको दे दिया गया है, तो ये आपको बताया जाएगा कि मतलब कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, इंपॉर्टेंट ये है आपके लिए। तो देखिए पांचवा क्वेश्चन आपके सामने है, यदि भाजक 483 और भागफल 403 तथा शेषफल 50 हो तो भाज्य आपको बोला है ज्ञात करने के लिए। तो चलिए हम अभी आपको solve करके सारे प्रोसेस दिखा देते हैं। सिंपली ये देखने में आपको जो है वो हार्ड लग रहा होगा बट इजी है। चलिए let's see. तो जैसे कि आप देख रहे हो कि हम आपके स्क्रीन पर जो क्वेश्चन का आंसर है वो solved करके दिखाया है। तो चलिए हम रूल जान लेते हैं कि ये आपको इजीली कैसे आप इसे solved कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपका क्वेश्चन क्या था कि यदि भाजक 483, भागफल अगर आपका 403 तथा शेषफल आपका 50 हो तो भाज्य क्या होगा। तो ये आसानी के लिए मैं आपको ये समझने के लिए ऐसा लिख दी हूँ, ठीक है। अब आप रूल समझिए कि इसे आप आसानी से कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सिंपली आपको करना कुछ नहीं है। सबसे पहले भागफल एंड भाजक ये दोनों को आपको मल्टीप्लाई कर लेना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको 483 इंटू 403 का जो है वो मल्टीप्लाई कर लेना होगा। उसके बाद से then जो भी आपका प्राप्त अंक होगा, ठीक है फ्रेंड्स, जो भी आप मल्टीप्लाई करोगे और उसका प्राप्त अंक होगा आपको उसमें जो ये आपका शेषफल है उसमें ऐड कर देना होगा। और जैसे ही आप उसे ऐड करोगे वो भाज्य आपका जो है भाज्य अंक आपका प्राप्त हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे आपको मल्टीप्लाई करना होगा, मल्टीप्लाई करने के लिए आप 3 का पहाड़ा 3 बार, ठीक है, 3 का 3, 3 6 9 आपका यहाँ आएगा। फिर और 3 का पहाड़ा जो है वो आपको 8 बार पढ़ना होगा, ठीक है। तो यहाँ आपका 4 आ जाएगा 24 और फिर 2 आपका प्लस होगा। और नेक्स्ट आपका जो है 3 का पहाड़ा आपको 4 बार पढ़ना होगा। और 12 के बाद जैसे आप पढ़ोगे तो 12 आएगा, 12 प्लस आपको इसमें से 2 हासिल था तो ऐड कर देना है, तो आपका 14 यहाँ आंसर आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे ही आपको कर लेने हैं, ठीक है। अगर मैं आपको सारी जो है ऐड करके बताऊंगी तो वीडियो जो है वो लॉन्ग हो जाएगी, तो आप तो इतना कर ही सकते हो यार, ठीक है। उसके बाद से जो भी आपका जो आंसर आएगा, जैसे आपका आंसर आएगा, अब जो भी आप जब इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो जो भी आपका जो अंक प्राप्त होगा उसमें शेषफल 50 ऐड कर देना है, ठीक है। ऐड करने के बाद इसे आप जोड़ लोगे, ठीक है फ्रेंड्स। जोड़ने के बाद आप देखिए सिंपली आपका जो भी यहाँ आपका आंसर आएगा वही करेक्ट आंसर होगा। अगर आपको जांच करना है कि सही है या गलत तो सिंपली आप इस अंक को लिखकर ऐसे, ठीक है, उसके बाद से भाग विधि द्वारा आप अपने आंसर की जांच कर सकते हो। तो जैसे ही इसमें आप भाग दोगे ना तो देखिए आपका जो भाजक है वो 483 आ जाएगा और भागफल जो है वो आपका 403 और शेषफल आपका 50 बच जाएगा। तो देख सकते हैं सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, पहले भाजक एंड भागफल को इंटू करना है, then आपको शेषफल को उसमें ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपको जो भी अंक प्राप्त होंगे वो भाज्य होंगे। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आप देख सकते हो कि आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक कारखाने में प्रत्येक दिन 750 साइकिलें तैयार होती हैं और 2 वर्ष में कुल कितनी साइकिलें बनेंगी यदि उन 2 वर्षों में एक वर्ष लीप वर्ष है। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन आपके सामने लंबा चौड़ा दिख रहा है वो बहुत ही इजी है। जी हाँ, तो चलिए हम अभी solved करके आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ क्वेश्चन को समझो, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ बोला है एक कारखाने में प्रत्येक दिन 750, प्रत्येक दिन मतलब कि डेली, ठीक है फ्रेंड्स, डेली एक दिन में 750 साइकिलें तैयार की जाती हैं, ठीक है। और पूछा है यहाँ कि यदि 2 वर्षों में, 2 वर्षों का यहाँ पूछा है और उसमें से बोल दिया है कि एक वर्ष जो है वो लीप वर्ष है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो लीप वर्ष है उसमें 366 दिन होते हैं, ठीक है, और सामान्य वर्ष जो है उसमें 365 दिन होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये आप नोट डाउन कर लो, आपको पता भी होगा। तो अब सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, 366 और 365 दिन को 2 साल का पूछ रहा है तो ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपका आंसर जो है वो 731 आएगा। उसके बाद से अब देखिए, अब आपका ये निकल गया। तो अब सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, जब एक दिन में 750 साइकिलें बनती हैं तो 731 दिन में आपकी कितनी साइकिलें बनेंगी, तो 750, तो इंटू आपको यहाँ मल्टीप्लाई कर देना है 750 से, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए कैसे, तो अब आप देखिए, अब जब आप 750 इंटू 731 का मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वल में आपका आप देख सकते हो, तो आप यहाँ देख सकते हो कि 2 वर्ष में आपकी कुल साइकिलें 5,48,250 साइकिलें आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो सिंपली आपको कैसे ये क्वेश्चन जो है आपके सामने देखते देखते solved हो गया। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, हो सकता है कि आपको जो है बहुत हार्ड लगे, बट फ्रेंड्स बहुत ही इजी होता है।
तो ये अभी वीडियो हो रही है लॉन्ग, इसलिए हम वीडियो को अभी यही स्टॉप करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम ये सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, वो भी डिटेल्स में एक्सप्लेनेशन के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको deled से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट क्लासें प्रोवाइड हो इस चैनल से और आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.